Hello friends, welcome to my channel attractive loops. तो फ्रेंड्स, ये एक लेडीज़ जैकेट मैंने रेडी की है वाइट कलर में और गोल गले के साथ मैंने इसको बनाया है। बहुत ही ज़्यादा इजी और ब्यूटीफुल डिज़ाइन डालकर मैंने इसको रेडी किया है और उसके बाद में नीचे दामन में भी मैंने इसके एक अलग से बॉर्डर बनाया है जो कि बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल फिनिशिंग इस जैकेट को दे रहा है। फोर्टी से फोर्टी टू चेस्ट साइज़ के लिए मैंने इसको बनाया है और तीन सौ से साढ़े तीन सौ ग्राम के बीच ऊन इसमें मेरी यूज़ हुई है, ठीक है। तो पिछले वीडियो में इस जैकेट का डिज़ाइन बनाना मैंने आपको बताया था और उसके बाद में इसके गोल गले की कटिंग करके आपको दिखाई थी मैंने। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर कोने में आई बटन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ पर ओपन करके आप इसका फर्स्ट पार्ट देख सकते हैं। और आज की इस वीडियो में इसके दामन का डिज़ाइन बनाएंगे हम और इसके गले की फिनिशिंग करेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा ईजी और परफेक्ट है। तो इस तरह की जैकेट अगर आप भी बनाना चाहती हैं तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा और इसके दोनों पार्ट्स आपको देखने हैं, ठीक है। और गोल गले के अलावा अगर आपको वी नेक में या मफलर कॉलर वाली जैकेट बनानी देखनी है या बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल कोई डिज़ाइनर cardigan ढूंढ रही हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को ओपन करें। आपको मेरे चैनल पर बहुत ही ज़्यादा यूनिक और ब्यूटीफुल डिज़ाइंस ladies cardigan के और श्रग वगैरह के जैकेट के सब कुछ आपको मिल जाएगा। और अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए हमारे डबल क्रोशे का पहला रो है और हमारे पहले रो की ये रॉन्ग साइड है, लेकिन जैकेट की हमारी ये राइट साइड रहेगी। तो इसका जो बिल्कुल पहला वाला डबल क्रोशा बना हुआ है उसकी चेन में फिर से हमने यहाँ पर क्रोशा डाला है, ठीक है। और दामन में नीचे की तरफ से कोने से हमने यहाँ पर एक लूप बनाकर ऊन को फिर से जॉइंट किया है। और यहाँ से अब हम अपना दामन का बॉर्डर बनाना स्टार्ट करेंगे। एक चेन बनाएंगे ऊन जॉइंट करने के बाद में और इसी चेन में एक सिंगल क्रोशिया स्टिच हम यहाँ पर बनाएंगे इस तरीके से। अब इसके बाद में इसके ऊपर दो चेन और हमें बनानी है क्योंकि यहाँ पर हम एक डबल क्रोशिया के साथ इसको स्टार्ट करेंगे और ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया स्टिच की गिनती में आ जाएंगी। तो ये एक चेन बनी हुई है, दो चेन और बना लूँगी मैं यहाँ पर। ये तीन हो गई। अब यार्न ओवर करेंगे और नीचे वाली एक चेन स्किप करके दूसरी वाली चेन में हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब यार्न ओवर करेंगे और सेम चेन में एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। इसके बाद में एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। तो कुल मिलाकर पांच डबल क्रोशिया हमें इस एक चेन में से ही बना लेने हैं। ये हो गए। स्टार्टिंग में तीन चेन बनाई है और उसके बाद में एक चेन स्किप करके एक चेन में पांच डबल क्रोशिया बनाए हैं। इसके बाद में यार्न ओवर करेंगे और इसके आगे की तीन चेन स्किप करेंगे और चौथी चेन में क्रोशिया डालकर फिर से हम यहाँ पर एक ही चेन में से पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये जो डिज़ाइन हम बनाएंगे ये चार के मल्टीप्लाई में बनता है। एक सौ पैंसठ स्टिचेस हैं हमारे पास यहाँ पर टोटल। तो सारी चेन के ऊपर इसी तरीके से तीन तीन चेन स्किप करते हुए हमें एक चेन में से पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाने हैं। ये देखिए पाँच हो गए। इसके आगे फिर से तीन स्टिच स्किप करेंगे हम। तीन स्किप करने के बाद में चौथे में से फिर से एक ही चेन में पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे, ठीक है। तो ये फर्स्ट रो कंप्लीट करना है हमें इसी तरीके से।
फ्रेंड्स, आई होप आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर नहीं किया है तो, और वीडियो पर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। ये देखिए फर्स्ट रो कंप्लीट कर लिया है मैंने यहाँ पर, और ये आखिर में हमारे एक ही चेन में पांच डबल क्रोशिया स्टिच बने हुए हैं। अब स्टार्टिंग में जैसे हमने तीन चेन के बाद में एक चेन स्किप की थी, ऐसे ही यहाँ पर हमारे पास दो चेन बची हुई हैं, तो एक चेन स्किप करके लास्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया हम बना लेंगे। और इस तरीके से ये रो कंप्लीट हो गया है। इसके बाद में सेकंड रो स्टार्ट करेंगे। इसके लिए एक चेन बनाएंगे, इस पीस को टर्न करेंगे। अब ये देखिए जो फर्स्ट रो का डबल क्रोशिया बनाया था हमने, उस डबल क्रोशिया की चेन में एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, तो ऊन को आगे लाएंगे और दोनों लूप्स में से क्रोशिया निकाल देंगे। अब इसके बाद में सात चेन बनाएंगे हम। सात चेन बनाने के बाद में ये देखिए पांच पांच डबल क्रोशिया बने हुए हैं ना ये, तो इसके बीच में जो स्पेस है इसमें से उनको आगे लाएंगे और दोनों लूप्स में से उन लेकर क्रोशिया निकाल देंगे। तो ये एक सिंगल क्रोशिया हो गया। बीच में सात चेन हमारी आ गई हैं हमारे फर्स्ट रो के पैटर्न के ऊपर। अब फिर से सात चेन बनाएंगे और ये जो नेक्स्ट वाला स्पेस है इसमें हम एक सिंगल क्रोशिया के साथ इसको ज्वाइन करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से नीचे वाले दो पैटर्न के ऊपर दो बार सात चेन आ गई हैं। इसी तरीके से हर बार के डिज़ाइन के ऊपर एक एक कंगूरा हम बनाएंगे। कंगूरे की तरह ये चेन हमारी चलती रहेगी और बिल्कुल लास्ट तक इसको इसी तरीके से ले जाऊंगी मैं। फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि एक बार ज़रूर मेरे चैनल को ओपन करके देखें। आपको मेरे चैनल पर बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और डिज़ाइनर काम देखने के लिए मिलेगा और आपको मेरा सारा काम बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो चैनल को ज़रूर ओपन करके देखें। ये देखिए आखिरी बार के साथ चेन बनी हुई है हमारी ये। अब फर्स्ट रो के स्टार्टिंग में जो तीन चेन बनाई थी ना हमने, उसकी टॉप चेन में हमें इसको सिंगल क्रोशिया के साथ कंप्लीट करना है। और ये दो रो हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं। अब ये दो रो का ही डिज़ाइन है, तो यही दो रो हमें बार बार रिपीट करने हैं। जो फर्स्ट रो हमने बनाया था वही रो फिर से इसके ऊपर चेन के ऊपर हम अप्लाई करेंगे। तो ये करना किस तरीके से है थोड़ा सा दिखाती हूँ मैं आपको, ईजिली समझ में आ जाएगा। इस बार जो काम हम करेंगे वो हमें चेन के ऊपर करना है, कंगूरे वाली चेन के ऊपर। पहले हमने प्लेन चेन के ऊपर काम किया था। तो तीन चेन बनाएंगे और इस पीस को टर्न कर लेंगे। और टर्न करने के बाद में जैसे हमने फर्स्ट रो में एक चेन स्किप करके पहले पांच डबल क्रोशिया बनाए थे, ऐसे अब हमें यहाँ पर हमारे पास कंगूरे वाली चेन है तो हमें कंगूरे वाली चेन के सेंटर में हमें पांच डबल क्रोशिया यहाँ पर बनाने हैं। तीन चेन छोड़कर चौथी वाली चेन में क्रोशिया डालेंगे और इस एक ही चेन में से पांच डबल क्रोशिया हम बनाएंगे। तो मैं जो चेन लूँगी ये दोनों लूप लेकर ले लूँगी, आप अगर चाहें तो एक लूप में से भी ले सकते हैं, आसान रहता है। ये देखिए एक ही चेन में पांच डबल क्रोशिया हमें बना लेने हैं। तो जितने भी कंगूरे हमारे पास बने हुए हैं उसके बीच वाली चेन में से पांच पांच डबल क्रोशिया बनाने हैं हमें इस रो में, सिंपली, और कुछ नहीं करना है।
ये पांच डबल क्रोशिया हो गए हमारे। अब इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट कंगूरा है इसके बीच वाली चेन को लेंगे हम, तीन चेन छोड़कर चौथी चेन में क्रोशिया डालेंगे और इसमें हम पांच डबल क्रोशिया बना देंगे, ठीक है। और <clears throat> तो जैसा कि मैंने आपको बोला था कि एक बार ज़रूर मेरे चैनल को ओपन करके देखें, आपको मेरा काम बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और मेरा काम अगर आपको पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप खोलेंगे ना उसको तो एक cardigan की playlist मिलेगी, उसको ज़रूर आप खोलकर चेक करें, तो उसमें आपको मेरे बनाए हुए सारे डिज़ाइनर और ब्यूटीफुल कार्डिगन्स दिखाई देंगे। तो एक बार ज़रूर मैं फिर से आपसे कहती हूँ, ज़रूर उस लिंक को ओपन करके मेरी बाकी वीडियोस को भी देखें। और काम मेरा पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें। और कुछ भी अगर आपको समझ में नहीं आता है इस cardigan पर तो कमेंट करके ज़रूर मुझे पूछें, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई कर देती हूँ। तो इस तरीके से हर एक कंगूरे के ऊपर पाँच पाँच डबल क्रोशिया बना लेंगे ना हम। फिर उसके बाद में जब फोर्थ रो बनाएंगे तो सेम इसी तरीके से बनाएंगे जैसे हमने ये अपनी फर्स्ट रो कंप्लीट की थी ना, एक डबल क्रोशिया के साथ में। सेम इसी तरीके से कंगूरे पर जब हम यह पांच डबल क्रोशिया बना लेंगे तो लास्ट में इस वाले सिंगल क्रोशिया में एक डबल क्रोशिया हम बनाकर ये थर्ड रो कंप्लीट करेंगे। और उसके बाद में जैसे हमने सेकंड रो बनाई थी कंगूरे की चेन वाली, सेम इसी तरीके से उसके ऊपर अपनी सेकंड रो की तरह वर्क करके फोर्थ रो बनाएंगे। तो यही दो दो रो हमें बार बार रिपीट करने हैं। अब ये देखिए गले पर काम करेंगे हम, तो ये जो हमारा पहली वाली चेन है ना यहाँ पर डबल क्रोशिया के ऊपर, इसकी चेन में हम क्रोशिया डालेंगे और एक लूप को ज्वाइंट करेंगे यहाँ से। और जैसे हमने दामन में फर्स्ट रो बनाया था सेम ऐसे ही किनारी इसके ऊपर हमने बनाई है। तो यहाँ पर हम स्टार्टिंग में तीन चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे। और दामन में मैंने एक चेन स्किप की थी, लेकिन गले में यहाँ पर मैं दो चेन स्किप करूँगी। और दो चेन स्किप करने के बाद में तीसरी चेन में हमने यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया स्टिच बना लेने हैं। गले पर जो किनारी हम बनाएंगे इसमें गले को शेप देने के लिए हमें थोड़ा सा टाइट काम करना है ताकि हमारा गला जो है ये फैले नहीं, खुले नहीं। तो यहाँ पर स्पेस जो है वो हम थोड़ा ज़्यादा ही लेंगे। तो पांच डबल क्रोशिया कंप्लीट हो गए हैं। अब इसके बाद में चार डबल क्रोशिया स्टिच का स्पेस दूंगी मैं बीच में। तो यहाँ पर चार चेन स्किप करनी है मुझे और चार चेन स्किप करके पांचवी चेन में क्रोशिया डालकर पांच डबल क्रोशिया एक ही चेन में से बना लेंगे। तो ये हमारी पांचवी चेन है, इसमें मैं पांच डबल क्रोशिया बनाऊंगी। ये दो हो गए, ये तीन हो गए, चार और एक बनाएंगे पाँच। ये पांच डबल क्रोशिया हो गए। अब इसके बाद में फिर से हम थोड़ा ज़्यादा स्पेस देंगे। तो देखिए तीसरा जो डिज़ाइन है वो हम कहाँ पर बनाएंगे, ये दस डबल क्रोशिया की पट्टी है हमारी, इसके ऊपर दो बार डिज़ाइन बनाया है मैंने। अब इसके बाद में जो स्पेस दूंगी मैं, तो स्पेस देने के बाद में ये देखिए कली बनी हुई है ये हमारी तीन, इसमें जो बीच वाली कली की चेन है इसमें मैं यहाँ पर पांच डबल क्रोशिया स्टिच बनाऊंगी। तो सेम मेरी तरह अगर आपने जैकेट पर वर्क किया है तो सेम इसी तरीके से डिज़ाइन आपका बैठेगा और जहाँ जहाँ पर मैं ये डिज़ाइन बना रही हूँ वहीं वहीं पर आपको भी अपने बंडी के गले में ये किनारी बना लेनी है। तो ये पांच डबल क्रोशे हो गए। अब इसके बाद में फिर से स्पेस देंगे हम, थोड़ा ज़्यादा ही स्पेस लेना है हमें। तो यार्न ओवर कर लेंगे और ये देखिए ये हमारी नेक्स्ट वाला जो डिज़ाइन है तीन पत्ती वाला, इसकी जो पहली पत्ती की चेन है ये मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पर पास से। इस वाली चेन में यहाँ पर पांच डबल क्रोशे बनाऊंगी मैं। और जैसे इस तरफ किनारी बना रहे हैं हम, सेम इसी तरीके से दूसरी तरफ भी किनारी बनानी है। मतलब जितनी बार किनारी का डिज़ाइन हमने इस तरफ डाला है ना, सेम इतनी ही बार आपको दूसरी साइड के गले पर भी किनारी वाला ये डिज़ाइन बना लेना है। और बैक पर कितनी बार बनाना है वो भी मैं दिखाऊंगी अभी आगे आपको। तो ये चार बार हमारा डिज़ाइन यहाँ पर बन गया है। इसके बाद में यहाँ पर ये देखिए दो कली बनी हुई हैं इसकी चेन में, इस एक कली की चेन में पांच डबल क्रोशे बनाएंगे। पांच डबल क्रोशे कंप्लीट करने के बाद में ये जहाँ पर हमने सिलाई लगाई थी ये डबल क्रोशे का आखिरी रो है। इस रो की चेन में मैं इस साइड के आखिरी बार का ये डिज़ाइन यहाँ पर बना दूँगी। तो कुल मिलाकर छः बार हमने यहाँ पर ये डिज़ाइन बनाया है। इसके बाद में बैक साइड का गला आ जाएगा, तो उसमें भी हमें जो काम करना है वो इसी तरीके से करना है कि गला हमारा फैले नहीं, तो उसमें भी स्पेस थोड़ा ज़्यादा ही लेंगे हम। तो ये देखिए ये यहाँ पर हमारा छः बार डिज़ाइन बन गया है और आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट ये गला बना है। ये आप देख सकते हैं कुल मिलाकर छः बार बना हुआ है। सेम इसी तरीके से आपको दूसरी साइड का जो गला है ना उसमें भी छः बार ही इस तरीके से किनारी बनानी है। और सेम जिस जिस चेन में हमने इधर बनाई है सेम ऐसी चेन आपको दूसरी साइड पर भी दिखाई देंगी, तो सेम इसी वाली चेन में आपको दूसरी तरफ भी काम कर लेना है। अभी गला आ जाता है यहाँ पर बैक साइड का, इसमें दिखाती हूँ मैं आपको कितनी चेन कितनी आ, कितनी बार का डिज़ाइन बनाना है। तो यहाँ से यार्न ओवर करेंगे हम और ये देखिए कितना स्पेस लूँगी मैं यहाँ पर। यहाँ से हमने डिज़ाइन बनाया है। अब इसके बाद में जो अगला डिज़ाइन बनाएंगे वो हम ये जो तीन पत्ती वाला डिज़ाइन है ना, इसके बीच वाली पत्ती की चेन में पांच डबल क्रोशिया स्टिच हमें बनाने हैं। तो ये एक हो गया, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब इसके बाद में जो दूसरा डिज़ाइन हम बनाएंगे वो कहाँ पर बनाएंगे ये भी दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए इस तरीके से ये आएगा पहनने के बाद में, तो ये बिल्कुल भी फैलेगा नहीं गला हमारा। अब ये देखिए बीच में पांच डबल क्रोशे वाली पट्टी है, इसके ऊपर हम एक बार डिज़ाइन डालेंगे। एक बार हमने तीन पत्ती के ऊपर डाला है, एक बार हम पांच डबल क्रोशिया के बीच वाली चेन में डालेंगे, फिर से तीन पत्ती के बीच वाली चेन में और फिर से पांच डबल क्रोशिया के बीच वाली चेन में। तो इस तरीके से जब हम बैक का गला कंप्लीट करेंगे तो पांच बार ये डिज़ाइन बैक पर रहेगा और उसके बाद में फिर से छः बार इस साइड में फ्रंट के गले पर डिज़ाइन बनाएंगे हम, जैसे हमने दूसरी बार दूसरी तरफ बनाया है। तो इस तरीके से ये गला हमारा बनकर कंप्लीट हो जाएगा। आप देख सकते हैं बैक की जो नेक है इसमें पांच बार हमारा डिज़ाइन बना हुआ है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस जैकेट को, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लुक इसकी आएगी पहनने के बाद में। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर पसंद आई है तो जाने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएं और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में आने वाले घंटे के निशान पर ऑल नोटिफिकेशन ज़रूर क्लिक करें। और, और डिस्क्रिप्शन में मैंने instagram का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर भी ज़रूर मुझे फॉलो करें। कुछ भी अगर आप मुझसे बनवाना चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर करें। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Take care, bye.